हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम देखेंगे स्मफ मूवी, जो कि छोटे छोटे नीले रंग के क्रीचर्स की कहानी है तो मूवी के शुरू में हमको स्मफ को देखते हैं, जो एक मैजिकल दिवार से होते हुए अपने गाउं में आते हैं जहां उनके जैसे बहुत सारे दूसरे स्मफ पी रहते हैं, ये सब अलग-अलग प्रोफेशन में बहुत माहिर हैं और आज यहां आपने एक ब्लू मून फैस्टिवल की तयारी कर रहे हैं यह हमें क्लम्सी नाम के स्मफ को देखते हैं, जो अपने रहसल के लिए लेट हो रहा है लेकिन इधर उधर टकराते हुए, किसी तरह वहां तक पहुच जाता है वहां उसे बदा चलता है कि स्मफ ने उसका नाम रहसल लिस्ट में नहीं डाला है क्योंकि उसकी हरकतों की वज़ा से कोई भी उसके साथ रहसल नहीं करना चाहता तो इसी तरह ये सब हसी खुशी अपनी लाइफ गुजारते हैं लेकिन हर स्टोरी की तरह इनकी लाइफ में भी एक खतरनाक विलेन है जिसका नाम है गारगामेल और वो अपने कैट इसराइल के साथ पास ही बने एक कैसल में रहता है उसका जादू बहुत कमजोर है और वो इन स्मफ को पकड़ कर उनके ब्लू एसेंस को पाना चाहता है जिससे वो दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर बन जाएगा वापस गाओं में हम स्मफ के लीडर पापा स्मफ से मिलते हैं जो अपने मैजिक पोशिन से फ्यूचर देखने की पावर रखता है इस बड़ फ्यूचर में उसे एक ड्रेगन छड़ी दिखाई देती है जिसे कलमसी पकड़ने की कोशिश कर रहा है और इसी की वज़ा से उनके सारे साथी गारगा मेल के हाथ लग जाते है ये देखकर उसे चिंता होने लगती है और तब ही उसे मिले कलमसी वहां आता है कलमसी को जड़ी बूटी ढून रहा है लेकिन वो उसे वहां कही नजर नहीं आती और उन्हें तोडने के लिए वो जंगल में जाने का प्लैन करता है पापा समाफू से ऐसा करने से मना करते हैं क्योंकि वो जगा गारगा मेल के कैसल के बहुत करीब है लेकिन कलमसी उनकी एक नहीं सुनता और अकेला जंगल के और निकल जाता है वो अभी जड़ी बोटी ले ही रहा था कि तब ही वहाँ गारगा मेल आ जाता है और उसकी कैट कलमसी के पीछे पड़ जाती है उनसे बचने के लिए वो अपनी मैजिकल वोल का यूज़ करता है और इसी चकर में गारगा मेल को भी उनके गाउं की लोकेशन का पता चल जाता है कलमसी भागता हुआ पापा स्मॉफ के पास आता है लेकिन इस से पहले कि वो उनने पूरी बात बता पाए गारगा मेल उनके गाउं पर हमला कर देता है वो लोग बचकर इदर उदर भागने लगते हैं और गारगामेल पापा स्मफ को घेर लेता है लेकिन वो अपने ट्रैप की मदद से किसी तरह बच निकलता है बचने के लिए सभी स्मफ जंगल के और जाने लगते हैं लेकिन क्लमसी गल्दी से दूसरे रास्ते पर निकल जाता है स्मर्फिट देखती है कि ये दो फॉर्बिडन फोल्स का रास्ता है और वो पापा स्मफ और दूसरे सात्यों के साथ उसे बचाने जाते हैं इदर क्लमसी भागते वे एक पहाड़ी से नीचे गिनने लगता है लेकिन वो लोग एंडाइम पर आकर उसे पकड़ लेते हैं अचानक ब्लूम उनकी वज़ा से वहाँ एक पॉर्टल खुल जाता है और वो उन सभी स्मफ को अपने अंदर खीशने लगता है तब ही उन्हें ढूंदता हुआ गारगामेल वहाँ आता है और उससे बचने के लिए पापसमफ सभी को लेकर उस पॉर्टल में चला जाता है पता चलता है कि पॉर्टल उन्हें प्रेजन डेकि न्यूयोक शहर में ले आया है और वो लोग वहाँ बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को देखकर बहुत हैरान होते है तब ही गारगामेल और उसकी कैड़ में उनके पीछे आ जाते है और बचने के लिए उन्हें सीटी की तरो भागना पड़ता है आगे का सीन पास ही चल रही एक पार्टी का है जो हम पैट्रिक नाम के एक आदमी को देखते हैं पैट्रिक एंजलो नाम के एक कोस्मेटिक कमपनी में काम करता है और उसकी बोस है ओडिल नाम के एक खड़ूस लेडी ओडिल अपने नए प्रोड़क्ट के लिए उसे एक डिजिटल एड़ बनाने को बोलती है लेकिन इसके लिए उसके पास बस दो दिन का वक्त है और ये सुनकर पैट्रिक परिशान हो जाता है इधर स्मुफ देखते हैं कि वापिस जाने वाला पोटल बंद हो चुका है लेकिन पापा स्मुफ बताते हैं कि ब्लू मुन आज रात उस पोटल को दुबारा खोल देगा और तब तक उन्हें छुपने के लिए कोई जगा डूननी होगी तब ही अचानक इसराइल उन पर हमला कर देती है और उन्हें पकडने के चक्कर में उसके मुँ में स्मर्फिट के कुछ बाला जाते हैं क्लमसी भी उससे बज़ता हुआ एक बोक्स में गिर जाता है जिसे पैट्रिक उठा कर अपने कैब में रख लेता है बाकि स्मुफ भी ये सब देख लेते हैं और पैट्रिक का पीछा करते हुए उसके साथ उस टेक्सी में चले जाते हैं गार का मेल उन्हें पकडने की कोशिश करता है लेकिन स्मुफ की बज़ाए उसके हथ पैट्रिक के कंपनी का कार्ड लग जाता है आगे वो लोग पैट्रिक के घर पहुँचते हैं जहां वो अपनी pregnant wife Grace के साथ रहता है वो Grace को बताता है कि कैसे वो company का marketing president बन गया है लेकिन उसके पास campaign बनाने के लिए बस दो दिन का वक्त है परना ओडेल उसे company से बाहा निकाल देगी यहीं दूसरी तरफ Gargamel Smurfs को पकरने के तरकीब सोचता है कि तब ही एजराई Smurfs के खायवे बालों को बाहा निकाल देती है बाल देखकर Gargamel बहुत कुश होता है क्योंकि इन बालों से वो blue essence को extract कर सकता है और यही power Smurfs को पकरने में उसकी मदद करने वाली है तब ही उसकी नजर पास ही बने एक पुराने कैसल पर पड़ती है और वो देखता है कि उसकी basement में एक छोटी सी lab बनी हुई है वो उन बालों से blue essence को extract करता है और उसे इस्तमाल करने के लिए अपनी ring में डाल देता है इतर clumsy किसी तरह उस box से बाहर आता है लेकिन Patrick का टोग उसे देखकर उसके पीछे पड़ जाता है और वो उसे बचने के लिए बात्रूम में चला जाता है बाकि स्मॉफ भी clumsy को ढूंडते वे उस box तक आते हैं लेकिन Patrick उन्हें देख लेता है और दूसरी तरफ Grace भी टोईलेट में clumsy को देख लेती है पहले तो वो लोग उन्हें देखकर ढर जाते है लेकिन कलम से Grace से बात करके उसे शान्त करता है Patrick दूसरी स्मॉफ को बाहर बगाने की सोचता है लेकिन वो सब उसे घेर कर बांद देते है और तब ही Grace वहाँ आकर बताती है कि ये सब creatures से एकदम friendly है जल्द ही वो लोग Patrick और Grace से comfortable हो जाते है और पापा स्मॉफ उन्हें अपने बारे में सारी बात बताता है कि कैसे वो blue moon की रात को ही वापिस घर जा सकते है पैट्रिक उन्हें बताता है कि महीने में आने वाले दूसरे full moon को ही blue moon कहा जाता है लेकिन दिखने में वो एकदम normal color का होता है तब पापा स्मॉफ कहते हैं कि वो अपने magical potion से उस normal moon को blue moon में बदल सकता है लेकिन इसके लिए उसे stargazer की जरूरत पड़ेगी ताकि वो stars की position का सही अंदाजा लगा सके फिर पापा स्मॉफ सबको blue berries देता है और कहता है कि पहले हमें एक stargazer को पाना होगा और दूसरा एक spell book डूननी होगी ताकि blue moon को invoke किया जा सके आगे पैट्रिक और grace अपने काम से बाहर जाने लगते हैं और पैट्रिक स्मॉफ से घर में ही रूखने को बोलता है ताकि वो किसी मुसीबत में ना पड़ें लेकिन स्मॉफ उसकी एक नहीं सुनते और clumsy को घर पर ही छोड़कर पैट्रिक के पीछे उसके ओफिस तक चले जाते हैं पैट्रिक उन्हें टैक्सी पर देखकर घपरा जाता है और सबसे चुपाता हुआ उन्हें अपने साथ ओफिस में ले आता है वहाँ उसका सामना ओडिल से होता है और वो उसे एक बार फिर पॉन करती है कि कल शाम तक उसका कैम्पेन तयार हो जाना चाहिए ओफिस में समक पैट्रिक को बहुत परिशान करते हैं और तंग आकर वो ग्रेस को उन्हें यहां से ले जाने को बोलता है इधर पैट्रिक के विजिडिंग कार्ट की मदद से गारगा मैल उसके ओफिस तक पहुँच जाता है और वहां उसकी बहुस ओडिल मिलती है जो अपनी मौम पर अपने प्रोडेक्ट का टेस्ट कर रही है गारगा मैल को लगता है कि यह सब शायद कोई स्पेल करने की कोशिश कर रही है और उन्हें इंप्रेस करने के लिए वह अपने मैचिक से उसकी मौम को यंग बना देता है ये देखकर ओडिल के साथ साथ बागी लोग भी बहुत हैरान होते है और ओडिल उसे अपनी ट्रिक को एक्स्प्लेट करने को कहती है लेकिन गारगा मैल उसे कुछ भी बताने से मना कर देता है तब ओडिलू से पैसे और फेम का लालच देती है जिससे वो पूरे दुनिया पर राज कर सकता है और ये जुनकर गार्दामेल उसकी बात मान जाता है लेकिन कहता है कि सबसे पहले मुझे स्मॉफ्स को पकड़ना होगा यहीं ग्रेस स्मॉफ्स को वापस घर ले जाने लगती है लेकिन रास्ते में उनकी नजर मॉल पर लगे एक स्टार केजर के पोस्टर पर पड़ती है और ग्रेस की मना करने के बाफ़ूत वो सब भागतर उस मॉल में चले जाते हैं और अलग-अलग होकर स्टार केजर को ढूणने लगते हैं ग्रेस पैट्रिक को जल्दी से मॉल म आने को कहती है लेकिन निकलते हुए गार-गामेल पैट्रिक को देख लेता है और भैचान चाता है कि स्मफ उसी की कार में बैठ कर गए थे वो भी पैट्रिक का पीछा करते हुए मॉल तक आता है और वहाँ उसे वो स्मफ दिखाई देते हैं वो अपने मैजिक से उने खतम हो गया है फिर वो पास ही खड़े आदमी से उसका लीफ लोगर चुराता है और उसकी मदद से कुछ स्मफ को पकड़ लेता है लेकिन एन टाइम पर पैट्रिक वहाँ आकर स्मफ को अजाद करा लेता है और गार-गामेल को चोरी के जुर्म में पुलिस अरेस्ट कर ले था लेकिन पापा स्मफ ने अपने जादू से उसके मन को बदल दिया और तब से वो बाके स्मफ के साथ मिल जूल कर रहती है पैट्रिक भी अपनी डिजिटल एड बना कर ओडिल को सेंड कर देता है लेकिन क्लमसी की गलती के कारण उसकी जगा ब्लू मुन वाली इमेज चल पापा स्मफ ने बताता है कि आज राद हम सब घर जा रहे हैं लेकिन इसके लिए उन्हें एक मैजिक स्पेल बुक की जरूरत है पैट्रिक उन्हें पास से बनी एक एंटिक शॉप के बारे में बताता है और कहता है कि तुमें वहाँ वो बुक जरूर मिल जाएगी तब ही नजर खिटकी से बारे एक एड स्क्रीन पर पड़ती है और वो देखता है कि वहाँ उसकी एड की बजाए ब्लू मून वाली एड है स्मफ समझ जाते हैं कि ये क्लमसी का किया धरा है और पैट्रिक गुस्से में इसे ठीक करने निकल जाता है लेकिन जल्दी ये एड पूरी सिटी में फैल जाती है और ओडिल तुरंत उसे इस गलती को फिक्स करने को कहती है स्मफ एंटिक शॉप में उस फैल बुक को डूनने जाते है और गार का मैल भी अपने बचे हुए एसेंस को लेकर उने पकड़ने निकल जाता है रास्त में एक हॉमलेस आदमी से उसे स्मफ के बारे में पता चलता है और वो उनके पीछे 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 बुक शॉप में आ जाता है वहाँ उसे एक एंडिक ट्रैकन शड़ी दिखाई देती है और वो अपना सारा मैजिक उसमें ट्रांसफर कर लेता है पापा स्मफ को भी फाइनली वो स्पैल मिल जाता है लेकिन तब ही पापा स्मफ को वहाँ वो बिंजरे नजर आते हैं और उसे लगता है कि शायद उसका सपना साच होने वाला है इधर पैटरिक भी समझ जाता है कि शायद उसे गुस्से में रियाक्ट नहीं करना चाहिए था और वो ओडिल से ब्लू मौन को ही अपना फाइनल कैमपे इने एक्सेप्ट करने को कहता है लेकिन ओडिल कहती है कि अगर या आइडिया फेल हो गया तो तुमें फायर होने से कोई नहीं रोग सकता तब ही बचे हुए समफ्स महां कर उने गार का मैल के बारे में बताते हैं और वो सब मिलकर पापा समफ को बचाने का प्लैन करते हैं वो लोग छुपते हुए किसी तरह गार का मैल के कैसल तकाते हैं और उदर प्लैनी नाम का समफ स्पैल बुक से ब्लू मून को समन करने लगता है जल्दी ही उसके पोशिन से मून पूरी तरह ब्लू हो जाता है और ओडिल को भी लगता है कि पैट्री का कैम्पेन काम्याब ह गया है गार का मैल पापा समफ को कैद करके बाहर आता है और देखता है कि समफ ने पोटल से अपने पूरे गाउं को यहां बुला लिया है वो सब मिलकर उस पर अटैक कर देते हैं और वहां समर्फिट एजराहिल को हरा कर पापा समफ को बचा लेती है गार का मैल अपनी पा करने उसके पीछे बागता है और सबको लगता है कि शायद इस बार भी वो सब कुछ बिगाड़ने वाला है लेकिन क्लमसी इस बार अपने काम में कोई गल्दी नहीं करता और छड़ी के हाते ही गार का मेल को उसकी पावर से दूर उचाल देता है गार का मेल को ये देखकर बहुत गुस्सा आता है लेकिन तब ही एक बस उसे खीच कर अपने साथ ले जाती है सबी लोग क्लमसी की बहुत तारीफ करते हैं और पापा समफ उस छड़ी को प्रमोशन तुमारा वेट कर रहा है एंड सीन में हम देखते हैं कि समफ ने अपने गाउं को बिलकुर न्यूयोक जैसा बना लिया है और इसी के साथ हमारी ये मूवी खत्म हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू